अगर आज आप खुश हो तो जी भर कर अपनी उस खुशी को जियो, और अगर दुखी हो तो उस दुख को इस उम्मीद के साथ पूरे मन से अपनाओ कि वक्त जैसा भी हो बीतता ज़रूर है और एक दिन बदलता भी ज़रूर है। नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप सब। स्वागत है आप सभी का berealbesimple की एक नई वीडियो में। और इस वीडियो की शुरुआत मैं कर रही हूँ शाम की coffee के साथ। जी हाँ, मैंने अभी करीब दो वीडियो पहले आप लोगों को coffee का पेस्ट बनाना सिखाया था, तो ये वही पेस्ट है और फ्रिज में रखने से देखिए काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। तो इसी से मैं अपनी coffee बना रही हूँ। पिछली एक दो वीडियो में मैंने शेयर भी किया है लगातार आप लोगों के साथ। तो आज फिर से एक बड़ा चम्मच coffee का पेस्ट लेके और उसमें गर्मा गर्म दूध डाल के मैं अपने लिए शाम की coffee तैयार कर रही हूँ। अभी फ़िलहाल हस्बैंड घर पे है नहीं, मतलब इस वक्त नहीं है जब शाम की coffee बन रही है, वरना मैं उनके लिए भी coffee बनाती। तो फ़िलहाल इस coffee को मैं अकेले ही इंजॉय करूँगी और बिल्कुल क्रीमी सी थिक वाली हमारी coffee तैयार हुई है। इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा आ, कोको पाउडर, हाँ कोको पाउडर ही बोलते हैं उसको, वो भी मैंने छिड़का था क्योंकि रखा था मेरे पास। और अब आप इसका टेक्सचर देखिए, ये कितनी क्रीमी है। मुझे इसके लिए किसी भी मशीन की ज़रूरत नहीं पड़ती है कभी भी। इस तरह से पेस्ट बना के रखती हूँ ना, तो हर बार बिल्कुल क्रीमी थिक वाली और झागदार coffee मुझे मिलती है। तो चलिए आप भी मेरे साथ शाम की ये coffee इंजॉय कीजिए क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड है अभी। और इस coffee को एंजॉय करने के बाद ये जो आप आगे क्लिप देखेंगे ये है पिछली वीडियो से ही रिलेटेड, जब मैंने अपनी बेटी के लिए चूरमा बनाया था। तो पिछली वीडियो में मैंने बोला था ना कि वीडियो ज़्यादा लंबी हो रही है इसलिए मैं नेक्स्ट टाइम शेयर करूंगी, तो अभी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने जब सारा खाना बना लिया था उसके बाद दो रोटी बनाई है गेहूं की, जिनमें हल्का सा नमक डाला हुआ था मैंने, मतलब आटे में नमक है, और थोड़ी मोटी मोटी मैंने रोटियां बनाई हैं और बस गरम-गरम ही इनको हमें तोड़ना है। हमें ये सारा ही काम बिल्कुल गरम-गरम रोटियों के साथ करना है। छोटे-छोटे टुकड़ों में इन रोटियों को तोड़ लेंगे हम और इसके ऊपर हम डालेंगे शक्कर, जो आप साइड में ही देख रहे हो कटोरी में मैंने रखी हुई है। शक्कर क्या होती है, ये चीनी नहीं है, ये गुड़ भी नहीं है, ये शक्कर है। इसको यूपी हरियाणा वाले अच्छे से जानते होंगे। और इसमें हमने डाला है खूब सारा घी। आधी कटोरी शक्कर लगी है, दो रोटी का मैं चूरमा बना रही हूँ यहाँ पे, तो आधी कटोरी शक्कर काफ़ी हुई। आप ज़्यादा बनाओ तो फिर ज़्यादा शक्कर लगेगी और घी भी ज़्यादा लगेगा। तो अब आता है जी मेन पार्ट, आपको गरम-गरम ही इन रोटियों को बिल्कुल अपने हाथ से मसलना है। जितनी जान आपके अंदर हो आप लगा दीजिए और बिल्कुल बारीक इनको आपको मीठे के साथ, घी के साथ बिल्कुल एक जान कर देना है। और ये हमारा बचपन का फेवरेट मीठा है जो मेरी बेटी को भी बहुत पसंद है।
इसके लिए अलग से कुछ भी तामझाम आपको नहीं करना पड़ेगा, बस लास्ट में दो रोटी बनाइए मोटी मोटी सी और उनको गर्मा गर्म ऐसे घी के साथ, शक्कर के साथ, या आप चाहो तो गुड़ को भी बिल्कुल बारीक बारीक काट के चाकू से उसके साथ डाल लीजिए, गुड़ अपने आप पिघल जाएगा गर्मा गर्म रोटियों में। और हमारी मम्मी हमेशा हमारे लिए इसको बनाती थी और ये ऐसा मीठा है कि बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल भी है। इसके लिए ना तो हमें मावा चाहिए, ना अलग से कुछ मतलब कुकिंग करनी है ख़ास। तो मम्मी जब भी रोटियां बनाती थी ना, इस तरह से लास्ट में दो रोटी बना के और चूरमा बना देती थी और लगभग एक एक लड्डू सभी भाई बहनों के हम हमारे हिस्से आ ही जाता था। तो इस तरह से हम चूरमे के लड्डू बना लेंगे। हालांकि मुझसे ये बहुत ज़्यादा बारीक नहीं हुआ, हरियाणा में तो इससे भी बिल्कुल बारीक कर देते हैं इसको, मतलब हाथ से ऐसा कर देते हैं कि जैसे बिल्कुल पेस्ट बन जाता है। तो दो रोटियों में से तीन लड्डू बने हैं, दो थोड़े बड़े, एक थोड़ा छोटा। और मेरी बेटी की खुशी का ठिकाना नहीं है, उसको बहुत पसंद है चूरमे के लड्डू और ये काफ़ी दिनों से मुझसे कह भी रही थी। इसका डांस आप देख ही रहे हो। तो मैंने भी एक हल्की सी बाइट मांगी इससे, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि हमारे बचपन की याद है, तो भाई मेरा भी मन कर गया चूरमे का लड्डू खाने का। और एक बाइट जैसे ही मैंने ली, उसके बाद फ़ौरन ये कमरे में चली गई ताकि मैं और ज़्यादा चूरमा ना खा सकूँ। तो यहाँ पे बैठ के वानी इंजॉय कर रही है अपना चूरमा। और मैंने बोला भी था कि बेटा जितना खाना है उतना ले लो, क्योंकि सारा तो ये खा नहीं पाएगी। और इसमें से इसने करीब डेढ़ लड्डू छोड़ भी दिया था चूरमे का। तो सुपर टेस्टी ये चूरमा जो बहुत ही इजी तरीके से बन जाता है, आप भी ट्राई कीजिए और अपने बच्चों को कुछ desi मिठाई भी ट्राई कराइए जो बहुत ही आसानी से घर पे ही बन जाती हैं। तो ये डेढ़ लड्डू बच गया है, इसको नेक्स्ट डे खा लेगी। और अभी जैसे इसमें घी है ना, तो आप इसको तोड़ के हल्का सा दोबारा गर्म करके भी दे सकते हो बच्चों को, कोई दिक्कत नहीं है। गर्मी में तो खैर ऐसे ही खा लेंगे क्योंकि घी जमता नहीं है गर्मियों में। तो अब शुरू करते हैं ये आज की क्लिप। coffee पीने के बाद मैं आई थी दोबारा से किचन में, मुझे बनानी थी आज मिस्सी रोटी। इसके लिए मैंने आधा बेसन लिया है, आधा गेहूं का आटा, उसमें मिलाया है मैंने थोड़ा सा नमक, आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच लाल मिर्च। आप इसमें चाहो तो मिर्च थोड़ी बढ़ा भी सकते हो अपने स्वाद के हिसाब से, जितना भी आप तीखा खाओ। साथ ही मैंने इसमें खड़ा धनिया डाला है थोड़ा सा कूट के, और चौथाई चम्मच के करीब हींग डाला है। हींग ज़रूर डालिएगा क्योंकि बेसन है वो फिर कभी-कभी भारी हो जाता है पेट पे। ढेर सारा मैंने हरा धनिया डाला है इसमें। अगर आप हरा धनिया ना डालना चाहो तो कसूरी मेथी भी डाल सकते हो, उसका स्वाद भी बहुत अच्छा आता है मिस्सी रोटी में। और साथ-साथ मेरी क्लीनिंग जारी है, आप देख ही सकते हो, क्योंकि धनिया का थोड़ा सा ना पानी गिर गया था यहाँ पे, धोया था ना मैंने, तो इसलिए तो क्लीनिंग भी भाई हाथ के हाथ ही करनी चाहिए। यहाँ पे मैंने ली है दो बिल्कुल छोटी-छोटी सी प्याज, एक इंच का अदरक का टुकड़ा और एक हरी मिर्च ली थी मैंने। चॉपर में बिल्कुल उसको बारीक चॉप करके मैंने इस आटे में ही मिला दिया है।
और अब इस आटे को हम गुनगुने पानी से गूँथेंगे। ये पानी गुनगुना है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है। तो सब चीज़ों को एक जगह अच्छे से मिलाइए और फिर थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के आप आटा गूँथिए। बहुत ज़्यादा पानी एक साथ मत डालिएगा क्योंकि बेसन बहुत ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब नहीं करता है। बेसन कम ही पानी में अच्छे से गुथ जाता है, तो इसलिए थोड़ा-थोड़ा पानी डालिए और देखते रहिए कि आटा बहुत ज़्यादा पतला ना हो जाए, नहीं तो फिर ये हैंडल नहीं हो पाएगा हमसे। तो यहाँ पे हमारा ये बिल्कुल मुलायम सा डो बन के हो गया है तैयार। जैसे हम रोटी का डो बनाते हैं ना, सिंपल गेहूं की रोटी का, बस उसी कंसिस्टेंसी का हमें रखना है। बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं करना है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है हमें। अब यहाँ पे रेगुलर जिस तरह से हम रोटी बनाते हैं, थोड़ा हाथ से उसको बढ़ाया मैंने, उसके बाद बस बेलन चला दिया है और सूखे आटे का मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ। और इस रोटी को ना आपको हल्का सा मोटा बनाना है, जो आप गेहूं की रोटी बनाते हो ना उससे हल्का सा मोटा, तभी इसका स्वाद आता है। अगर आप इसको बिल्कुल पतली पतली गेहूं की रोटी की तरह बना दोगे ना तो इसका स्वाद नहीं आएगा। और इसको सेकने के लिए आंच को मीडियम रखिए, बहुत ज़्यादा हाई हीट पे अगर आप सेकोगे तो रोटी हमारी जल जाएगी। और ये रोटी हमें ना सेकनी है थोड़ी कुरकुरी सी। तो अभी आप देखिए दोनों तरफ से अच्छे से तवे पे सिक गई रोटी। उसके बाद अब मैं इसको गैस पे डायरेक्ट सेक रही हूँ। और यहाँ पे आप देख रहे हो ये रोटी फूल नहीं रही है, तो ज़रूरी नहीं है कि आपकी सारी रोटी फूलेंगी ही, लेकिन हाँ मेक श्योर कर लीजिए कि रोटी कहीं से कच्ची ना रहे। रोटी फूले ना फूले वो दूसरी बात है, लेकिन रोटी अच्छी तरह से सिक जानी चाहिए। इस तरह से जैसे मैं इसको खड़ी करके सेक रही हूँ रोटी को, ताकि किनारे भी कच्चे ना रहें। आप इस तरह से सेकिए ताकि रोटी फूले या ना फूले, लेकिन कच्ची नहीं रहनी चाहिए कहीं से भी। अब इस पर लगाइए ढेर सारा desi घी और इसको इस तरह से क्रश करके जब आप परोसिए तो मिस्सी रोटी हमारी तैयार है। और इसको मैंने परोसा है paneer की सब्जी के साथ, जो मैंने लास्ट वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर की थी ना, वही सब्जी बची हुई थी और उसी सब्जी के साथ मैंने सबको परोसा है। तो ये मिस्सी रोटी इतनी स्वाद होती है ना, मैं बता नहीं सकती। इसके साथ अगर आपके पास सब्जी भी ना हो ना, आप सिंपल इसको दही से खा लीजिए, चटनी से या अचार से खा लीजिए, या फिर सिंपल चाय के साथ भी ऐसे ही खा सकते हैं। बच्चों को आप टिफ़िन में भी इसको एज ए पराठा बना के दे सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए दूसरी रोटी मैं सेक रही हूँ, ये अच्छे से फूल गई है। तो जैसे मैंने बचा, बताया आपको कि ज़रूरी नहीं है कि रोटी फूले, और ये भी ज़रूरी नहीं है कि रोटी नहीं फूले। कोई रोटी फूल जाएगी, कोई नहीं फूलेगी, तो उसमें इतनी टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब आप आगे वीडियो में इस रोटी का थोड़ा साउंड सुनिएगा, जो इसका एक्चुअल साउंड होता है। अब इस रोटी पे मैं लगाऊंगी ढेर सारा घी और ये है इसका एक्चुअल साउंड।
तो ये मिस्सी रोटी की आसान सी रेसिपी आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और जैसे मैंने कहा कि ज़रूरी नहीं है इसके साथ कोई सब्ज़ी ही हो, आप इसको सिंपल दही के साथ, अचार के साथ, चटनी के साथ जैसे भी चाहो खा लो। और बहुत ही करारी भी होती हैं और नरम भी होती हैं साथ ही साथ। और इससे मैंने एक पराठा भी बनाया था। जैसे मैंने कहा कि आप इसको बच्चों को टिफ़िन में भी बना के दे सकते हो, काफ़ी नरम रहते हैं इसके पराठे। और सिंपल आप दही दे दो बच्चों को तो उनका हेल्दी सा एक टिफ़िन भी तैयार हो जाएगा। अब इसके साथ ही वक्त हो गया था खाना खाने का, तो मैंने अपने लिए बनाया है ये एक कुरकुरा सा पराठा। थोड़ा सा मीडियम आंच पे सेकते हुए मैंने इसको दबा दबा के सेका है। और पराठे बनाने का सबसे पहला रूल यही होता है कि आप जैसा भी पराठा बनाओ, चाहे सिंपल पराठा बना रहे हो आप परत वाला या फिलिंग वाला कोई पराठा बना रहे हो, गैस को हमेशा मीडियम रखिए और पराठे को धीमी गैस पे इस तरह से दबा दबा के सेकिए, तभी आपके पराठे सुपर टेस्टी बनेंगे। जल्दबाजी में प्लीज़ पराठे ना ही बनाएं तो अच्छा है। जल्दबाजी में रोटियां तो बन जाती हैं, लेकिन जल्दबाजी में पराठे कभी अच्छे नहीं बनते। तो इस तरह से धीमी आंच पे दबा दबा के आप इनको सेकिए और हमारे सुपर टेस्टी से पराठे हो जाएंगे तैयार। तो मिस्सी पराठे या मिस्सी रोटी जो भी आपको पसंद आए वो आप बनाइए और एंजॉय कीजिए। इसके बाद मैंने भी खाना खाया था, ये पराठा मैंने ही खाया है, एक पराठा और एक रोटी। और जल्दी ही मैंने अपना खाना खा लिया था। एक्चुअली जल्दी नहीं, हम इसी टाइम तक अपना खाना खा लेते हैं आठ सवा आठ बजे तक। उसके बाद सारी किचन की क्लीनिंग की थी और पहले दिन जो मटर बच गई थी ना, वो भी मुझे निकालनी थी, वो भी मैंने रात को बैठ के निकाली हैं। फ़िलहाल मेरी बातें तो चलती रहेंगी। आप बताइए आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। इस बार मैंने थोड़ी छोटी वीडियो बनाने की ट्राई की है। उम्मीद करती हूँ कि मेरा ये एक्सपेरिमेंट आप लोगों को पसंद आएगा। अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much for watching. मेरी वीडियोस को अपना कीमती टाइम देने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। चलती हूँ, दोबारा मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक अपना ढेर सारा ध्यान रखिएगा आप लोग और berealbesimple को देखते रहिएगा और कमेंट में मुझे अपनी राय देना बिल्कुल मत भूलिएगा।